कि मुखिया वगैरह से तुम खुद से बात करने का कोशिश नहीं किया?
हाँ बात करा हुआ वो बोला कि आएगा आएगा कब आएगा मुझको पता नहीं है।
नहीं है, नहीं।
हम्म।
तो आपने सुना कि इन्होंने खुद से भी मुखिया जी से बात करने की कोशिश की, लेकिन मुखिया जी छिटकते हुए नजर आए, ऐसा हम कह सकते हैं।
तो मुखिया ने कहा कि नहीं सूची आ गया है बनवा देंगे बनवा देंगे कहाँ सूची चला जाता है?
पाँच साल बीत गए, कहीं कुछ नहीं बना।
कुछ नहीं बना।
महागामा प्रखंड के 29 पंचायत के 240 गांव में से एक गांव है गढ़ी, जहां का एक परिवार है, जिस परिवार में तीन सदस्य हैं, जिसमें दो दिव्यांग भाई बहन हैं और एक मोसमात माता जी हैं। और इनकी ज़िंदगी किस प्रकार से चल रही है, किस प्रकार से गुजर रही है, ये पूरी कहानी आज हम आपको Jillatop के माध्यम से दिखाएंगे। नमस्कार, मेरा नाम आदित्य आनंद है और आप Jillatop देख रहे हैं। हमारे पीछे ये दो शख्स आपको दिख रहे होंगे, दोनों की उम्र लगभग 40 और 35 वर्ष है। दोनों पूरी तरह से करीब 90% दिव्यांग हैं और इनकी एक माता जी हैं जो मौसमात हैं। और इनका घर किस प्रकार से चलता है, पाँच साल जो है गांव में गांव के जनप्रतिनिधि मुखिया रहते हैं, पंचायत समिति रहते हैं, वार्ड पार्षद रहते हैं, जिला परिषद रहते हैं, इसके बावजूद भी इनकी स्थिति किस प्रकार से है यह आप देख सकते हैं। उसके बाद हम आपको इनका घर दिखाएंगे कि ये किस घर में रहते हैं, किस स्थिति में रहते हैं। हम आपको पूरा घर घूम कर दिखाएंगे। यहाँ आप देख सकते हैं कि यह चूल्हा है जिन पे इस, इनका इनके घर का खाना बनता है। यहाँ एक और चूल्हा है और इसके बावजूद यहाँ पर गैस सिलेंडर है। जी हाँ, सरकार द्वारा दी जाने वाली एक और सुविधा गैस सिलेंडर भी है, लेकिन इनका उपयोग जो है घर वाले नहीं कर, कर पाते हैं क्योंकि इनके पास पैसा नहीं है। साहब, आपने गैस दे दिया है, पक्के मकानों की सुविधा दी है, तमाम सारी सुविधाएं गरीबों के लिए उपलब्ध करवाई हैं, लेकिन उनका कितना असर गरीबों को मिल पा रहा है यह आप तस्वीरों में देख सकते हैं। और इनकी दयनीय स्थिति से आप वाकिफ़ हैं कि किस प्रकार से यह अपना जीवन जी रहे हैं, इसका आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। यहाँ पर गांव के बहुत सारे लोग हैं और वो माता जी भी हैं जिनका यह घर है। हम आपको पहले उन माता जी से बात कराते हैं, उसके बाद गांव के भी लोगों से बात कराएंगे कि पाँच साल मुखिया रहा, इसके पहले भी मुखिया जी गांव में बने थे, लेकिन इसके बावजूद इस घर का विकास क्यों नहीं हो पाया है, क्यों आखिर इन दोनों को विकलांग पेंशन नहीं मिलता है, माफ़ कीजिएगा दिव्यांग पेंशन नहीं मिलता है, इन्हें मुस्मात पेंशन नहीं मिलता है, या फिर इन्हें पक्का घर क्यों नहीं मिल पाया है। क्या नाम क्या हुआ दादी आपका?
बेचनी खातून।
बेतनी खातून।
हाँ।
कितना उम्र कितना होगा आपका?
कितना साठ सत्तर उम्र हो गया।
अच्छा, तो पक्का का घर आपको क्यों नहीं मिला है?
कभी नहीं मिला है।
क्यों नहीं मिला है?
कभी नहीं।
कभी बोले नहीं हो? कौन है मुखिया यहाँ के?
यहाँ का मुखिया है जोगी मर्डर।
तो कभी उनको बोले नहीं?
हाँ, वो बोले हैं।
क्या बोले वो?
कि हमको घर चाहिए तो कहता है कि होगा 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 करके छोड़ दिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
नहीं दिया।
नहीं दिया।
अच्छा पेंशन मिलता है आपको मौसमात पेंशन?
पैसा मिलता है अभी चार पाँच महीना से नहीं मिला हुआ है।
हम्म। क्यों?
क्यों कहता है कि पैसा नहीं आया है।
कौन बोलता है?
बोलता है बैंक का बाहर कौन बोलता है?
अच्छा तो प्रखंड कार्यालय ब्लॉक जाके नहीं पूछे?
ब्लॉक नहीं गया है।
क्यों?
क्योंकि अकेला आदमी दूध छोड़कर नहीं गया है।
अच्छा वो बात करने जानते हैं?
हाँ।
अच्छा बात हम आपको इनसे बात करा के आ, सुनाते हैं कि क्या कुछ स्थिति है। क्या नाम हुआ दोस्त?
बौदा आलम।
अच्छा कितना उम्र कितना होगा तुम्हारा?
उम्र लगभग पच्चीस छब्बीस।
पच्चीस छब्बीस है। अच्छा तो पेंशन मिलता है तुमको दिव्यांग पेंशन?
मिलता है बहुत ढेर दिन से मिलता है।
मिलता है हर महीना क्या मिल जाता है?
नहीं हर महीना नहीं मिलता है।
कितना दिन से नहीं मिला है?
लगभग छः महीना से अभी तक नहीं मिला हुआ।
छः महीना से नहीं मिला है। अच्छा कितना मिलता कितना है पेंशन?
एक हज़ार।
एक हज़ार। तो घर कैसे मिल चलता है तुम्हारा अगर छः महीना से नहीं मिला है तो?
हाँ। तो घर कैसे चलता है? बाहर वैसे मम्मी जो है वही चलाता है।
माँ चलाती है।
हाँ।
अच्छा तुम लोग दोनों भाई बहन दिव्यांग ही हो।
हाँ दिव्यांग है।
अच्छा तो कभी साइकिल वगैरह भी मिला कि नहीं ट्राई साइकिल वगैरह?
हाँ साइकिल मिला था।
तो उससे चलते हो? कहाँ जाते हो चल के?
वह वही है हटिया बाज़ार जाते हैं गाँव घर घूमने।
हटिया बाजार। अच्छा गांव घर घूमते हो।
हाँ।
तो कभी गांव के मुखिया वगैरह से तुम खुद से बात करने का कोशिश नहीं किया?
हाँ बात करा हुआ वो बोला कि आएगा आएगा कब आएगा मुझको पता नहीं है।
नहीं है नहीं। तो आपने सुना कि इन्होंने खुद से भी मुखिया जी से बात करने की कोशिश की, लेकिन मुखिया जी छिटकते हुए नजर आए, ऐसा हम कह सकते हैं। गांव के और लोग हैं, हम आपको इनसे बात कराते हैं। ये तो इस घर की समस्या थी, अब पूरे गांव के महिलाओं की क्या समस्या है, जो वृद्धा हैं उनकी क्या समस्या है, क्या उनको वृद्धा पेंशन मिल पा रहा है? क्योंकि यही सब छोटे-छोटे मुद्दे होते हैं जिनको लेकर इलेक्शन लड़ा जाता है, चुनाव लड़ा जाता है, गांव की सरकार बनाई जाती है। तो गांव के लोगों को पूछना जरूरी होगा कि आखिर गांव में क्या कुछ विकास हुआ है, जिन छोटे-छोटे मुद्दों को लेकर गांव में इलेक्शन लड़ा जाता है, क्या वो टोटल मैनिफेस्टो जो है वो मुखिया द्वारा पूरा किया गया था या नहीं किया गया था। क्या नाम क्या हुआ बाबा?
मोहम्मद कुद्दूस
कौन सा गांव है ये?
ये छोटी गढ़ी
गढ़ी है। ब्लॉक कौन सा पड़ता है?
महागामा प्रखंड।
महागामा प्रखंड। क्या स्थिति क्या है इस परिवार की?
इस परिवार का तो आप देख ही रहे हैं कि घर मकान दोनों विधवा अथी विकलांग है।
हम्म।
सरकार वो पाँच महीना छः महीना से इसको पैसे नहीं मिला है।
नहीं मिला है।
तो वो इधर से उधर से करके इसकी अम्मी घर चला लेती है। खुद देख रहे हैं कि कोई कमाने वाला नहीं है तो घर कहाँ से बनाएगा वो। ऐसा आदमी को तो अ, मिलना चाहिए। इंदिरा आवास
अच्छा, आप लोग को भी लगता है कि इसको सब चीज़ मिलना चाहिए, सब सुविधा?
मिलना चाहिए इंदिरा आवास होना चाहिए इसका चाहे किसी को हो या ना हो।
हम्म। हम्म।
इसका देखते हुए मुखिया को होना चाहिए कि इस आदमी को अथी मकान बनना चाहिए वृद्धा।
हम्म।
आपका क्या नाम हुआ बाबा? आप बुजुर्ग लग रहे हैं, बहुत दिन से देख रहे होंगे इन लोगों को। क्या नाम क्या हुआ आपका?
रसूल।
रसूल।
हम्म।
अच्छा, तो क्या लग रहा है इनको क्या सुविधा नहीं मिल पाया है अब तक?
नहीं बार बार मुखिया को हम बोल रहे हैं हम वार्ड भी वार्ड से सदस्य भी हैं।
हम्म। अच्छा, आप भी वार्ड सदस्य हैं, जनप्रतिनिधि हैं, तो आप कभी कोशिश नहीं किए कि वो प्रखंड कार्यालय जाके या फलना चिलना में इसका करवा दिया जाए?
बहुत प्रयास किए लेकिन मुखिया ने कहा कि नहीं सूची आ गया है बनवा देंगे बनवा देंगे कहाँ सूची चला जाता है?
पाँच साल बीत गए, कहीं कुछ नहीं बना,
कुछ नहीं बना।
तो कैसे होगा तब इनका? अब ये आप वार्ड सदस्य हैं, आप ही बताइए।
हम क्या बताएँगे जब मुखिया नहीं करवा पा रहा है तो हम क्या वार्ड का तो यहाँ कोई वैल्यू नहीं है कोई वैल्यू भी नहीं।
कंप्लेन करता है मुखिया बात नहीं समझ पाता है।
क्या बोले?
ये जैसे मुखिया को बोलता है कि इसका होना चाहिए मकान बनना चाहिए लोगों को सुविधा मिलना चाहिए तो इसके बाद का वो क्लियर ही नहीं करता है।
हम्म। आप आ जाइए भैया, आप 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 दो मिनट बताइए तो। आपका क्या नाम हुआ?
मोहम्मद बिलाल।
क्या करते हैं आप?
मैं तो सिलाई करता हूँ।
सिलाई करते हैं। कभी आप लोग कभी गांव का युवा सब मिलके नहीं चाहे कि इनको कुछ मदद मिलना चाहिए?
नहीं चाहा तो मतलब ग्राम पंचायत में कभी भी कुछ भी आता है जिसका नाम हम लोग सबसे पहले लेते हैं लेकिन वो होता नहीं है।
हम्म। नहीं होता है,
वही मतलब यही कहना है कि हो जाएगा हो जाएगा। अब हम गए या और कोई गया जो भी जैसा भी वहाँ पर कोई भी कोई योजना आता है उसको बोलते हैं हम लोग नाम लिखाते हैं इसका सब चीज़ में नाम लिखाते हैं लेकिन हो नहीं पा रहा है। वो क्यों नहीं हो पाता यही सबसे बड़ा लफड़ा है।
नहीं।
इसका वृद्धा पेंशन कभी वैसे में अभी आप देख ही रहे हो कि छः महीने से रुका हुआ है। आदमी मजबूर है घर मकान से ऐसे ही मजबूर है। उसका।
ये सिर्फ एक दिव्यांग या फिर एक मसमात की तकलीफ नहीं है। सरकार आपके द्वार कार्यक्रम भी किया गया था, जिसमें जितने भी तमाम पंचायत के द्वार पर जाकर पूरे प्रखंड कार्यालय के अधिकारी जितने भी कर्मचारी थे वो गांव-गांव जाकर कलेक्ट कर रहे थे उनका पेपर कि जो भी वृद्धा पेंशन हो, विधवा पेंशन हो या फिर अन्य कोई भी तरह का काम हो, वह उनके द्वार से किया जाएगा। महीनों बीत चुके उस कार्यक्रम को, सालों बीत चुके इन सारी योजनाओं का, लेकिन अब तक इन लोगों को इन सब का लाभ जो है वह नहीं मिल पाया है। और ये पूरे जिले का यही हाल है कि हर एक चार आदमी में एक वृद्धा व्यक्ति जो है उनका पेंशन आप पूछेंगे तो उनका पेंशन रुका हुआ आपको मिलेगा। तमाम जानकारियां हम आपको देंगे, हर एक पंचायत घूमकर हम आपको हर एक पंचायतों की समस्याओं से अवगत कराते रहेंगे। तब तक के लिए हमारा यह विशेष कार्यक्रम पंचायत की बात देखते रहिए और हमारे साथ बने रहिए।